यह इस्टुडेंट अपने पहले प्रपर्टी पढ़े थी रेशनल नंबर्स की अभी अपन कुश्यन सौल करेंगे जिसे अपन प्रपर्टी को यूज करके इन रेशनल नंबर्स के ऑपरेशन को सौल करेंगे तो देखिए फैस्ट कुश्यन अपना एक्सराइज 1.1 का फैस् सबसे पहले इसमें अपन प्रोपर्टी यूज़ करेंगे जिससे यह क्या हो पास पास लेंगे इसको मैं यहां से इसको मैं लें लेंगे रहूँने तो यहां पर दिखी के सबसे पहले है माइनस 2 अपोन 3 मल्टिप्लाई 3 अपोन 5 अब ये वाला याँ पे लिखे जाँगा माइनस 3 अपोन 5 मल्टिप्लाई 1 अपोन 6 और प्लस 5 अपोन 2 कुमें लास्ट में लेके जाँगा याँ पे आपकी प्रापर्टी कौन सी ओगी कुल्कुल्डेटीव प्रपर्टी कम्मुटेटीव प्रपर्टी रिखती इसको यह प्रपर्ट्ट एपने डिसकेस की दिवले इसे क्या होगा इनकी पोजीशन चेंज हो जाती है पोजिशन चेंज ओने से इसके अंदर कोई way welche नहीं होतीएएडिशन के अंदर ठीक है कर टो यहाँ पर इसको ne też चैंज कर दिया अब देखे यहाँ पे माइनिस भी वपय फॉन फॉन फॉझ और यहाँ भी हाँ फॉन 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 लेंगे तो यहां पर आपकी डिस्ट्रिबूटिव प्रोपर्टी लगेगी माइनस थ्री अपॉन फाइव को मना जाएगा और ब्रेकेट के इंदर आपका बचेगा टू अपॉन थ्री प्लस यहां पर यह माइनस अपने बाहर ले लिया तो पीछे प्लस बचेगा प्लस वन पॉन शिक्स और यह लास्ट वाले 5पॉन डूए वह वैसक वैसा यहां पिंदर के लिए को अपनेल सेम civ लेकर कर लेंगे इसका अपनेला छूचाय पॉन नम्बर को अंगल कर वैल्सियम 6 हो गया तो 3 से इसको डिवाइड करेंगे 2 टाइमस 2 मल्टिप्लाइ 2 कितना मन जाएगा 4 इसी टाइप से 6 से 6 डिवाइड करेंगे तो 1 बचेगा 1 टिप्लाइ 1 प्लस 5.2 यहां पर अपने डिस्ट्रिब्यूटिव प्रपर्टी यूज कीती थे इसको लिख देंगे डिस्ट्रिब्यूटिव प्रपर्टी अब यहां पर देंगे माइनस 3 अपन 5 इदर इसको अपन सॉल कर लेंगे कलिब्रेकेट वाला 4 प्लस 1 अपन 6 प्लस 5 अपन 2 इक्वल टू माइनस 3 अपन 5 यह आपका होगा 5 अपन 6 यह इसके मल्टिप्लाइ में जाएगा प्लस 5 अपन अब देखिए 5 से 5 कट्चल हो जाएगा 3 से 6 प्लस 5 से 5 डिवाइड होगा 1 तर 1 बच्चा इदर भी 1 और इससे 3 से यह डिवाइड होगा 3 बन और 6 तू टाइमस अब यहां पर आपके वेली क्या आजाएगी माइनस वन अपन टू प्लस 5 अपन टू इसको वापस अपन लेकर सॉल करेंगे तो माइनस वन प्लस 5 अपन टू इक्वाल टू अपके आपास आजाएगा आज आजाएगा 4 तू यहां पर अपन दू प्रॉपपिटी यहां पर आपि प्रॉपंट यूझ की एक प्रॉपटी अन शेकिन डिस्ट्रीबिटी प्रॉपटी तो इन प्रॉपटी यूझ है करके इसको स्वाल्व करना था तो यह दोन depression property यूज करके इसको solve कर दिया इसी टाइप से इसका next question है 2 upon 5 multiply minus 3 upon 7 minus 1 upon 6 multiply 3 upon 2 plus 1 upon 14 multiply 2 upon 5 तो इस question को भी अपन property यूज करके solve करेंगे यह same property अपने यूज़ करेंगे इसमें देखें सबसे पहले 2.5 multiply minus 3.7 minus 1.6 multiply 3.2 plus 1.14 multiply 2.5 अब यांब देखें कि 2.5 और 2.5 इन दोनों multiplication ना रहा है इसमेंज यह दोनों जो नंबर से इनको पास पास लाएंगे तो वह कोई property यूज़ करेंगे सबसे पहले committed property तो यह वाला नंबर अपने इसके पास ले आएंगे first वाले के और इसको अपन लास्ट में बैज़ देंगे तो अपन देख लिजिए committed property यूज़ करते हैं तो 2.5 multiply माइनस 3 upon 7 अब यह माइनस 1 upon 6 से इसको लास्ट में लिख देंगे प्लस यह वाला पहले लिख देंगे 14 multiply 2 upon 5 माइनस 1 upon 6 multiply 3 upon 2 इसको अपन लाएं लास्ट में टांसफर कर लिए अब बोजिशन इनकी चैंज कर दी अपने property कौन से होगी committed property committed property अपने यूज़ किये अब आपके पास value क्या जाएगी अब देखिए इन दोनों 2 upon 5 को मना रहे 2 upon 5 तो common आ रहा उसको अपन बाहर लेंगे तो यह हो गया आपका 2 upon 5 जब अपने 2 upon 5 बाहर को मन लेंगे तो अपने पास क्या बचेगा माइनस 3 upon 7 प्लस 1 upon 14 और यह वाल अपने लास्ट वैसे बास रहे इसको 3 से कट कर दीजिए टू टाइम तो 1 upon 4 बचेगा माइनस 2 multiply 2 माइनस का 1 upon 4 बचेगा ठीक है इसको multiply करतेंगे अब यहाँ पर दिखिए इसको bracket का दिरवाले को solve करेंगे पहले तो 2 upon 5 इसका calcium लेंगे कितना होगा 14 7 से 14 को 2 टाइम डिवाइड गया तो 2 multiply 3 कितना होगया माइनस का 6 प्लस 14 से 14 वन टाइम तो यहाँ पर 1 बचेगा माइनस 1 upon 4 अब यहाँ पर देखिए 2 upon 5 वैसक बार ही पटा रहेगा ब्रेकेट के अंदर वाला वेल्यू आपके पास की माइनस 6 प्लस 1 तो यह प्लस और माइनस है तो सब्टेक्शन हो जाएगा तो माइनस का 5 बचेगा माइनस 5 upon 14 माइनस 1 upon 4 अब ब्रेकेट को अपन कर दिजिए तो 2 upon 5 multiply minus 5 upon 14 अब 5 से 5 cancel हो जाएगा माइनस 1 बचेगा यहाँ पर तो 2 से multiply करें कितना आजाएगा 7 तो अपने पास क्या वैल्यू रह जाएगी और माइनस का 1 upon 4 वे से कोई सा अब इसको अपन तो यहाँ पर बचा आपके पास माइनस 1 upon 7 माइनस 1 upon 7 और माइनस 1 upon 4 इसको अपन स्वाल करेंगे तो अपने पास क्या अंसर आजाएगा इस कैल्सियम लीजे कितना हो जाएगा 4 और 7 का 28 माइनस 4 माइनस माइनस 7 अपन डोन माइनस के तो माइनस 11 upon 28 यह अंसर आएगा ठीके यह प्रपर्टी अपने यूज की दोन प्रपर्टी यहाँ पर अपने डिस्ट्रिबुटिव प्रपर्टि यूज की वाइपर अपने क्यमिठीटिव फ साथरोद यहाँ पर लिग देना यूटिव पर अपने कमिटेटिव प्रॉपर्टी यूज की इन दोनों प्रॉपर्टी को अपने यूज करके इसको कंप्लेट सौल कर लिया तो इन दोनों कोशेंट को अपने फैर कोपी में नोट करना